रोहन अपने कमरे में उदास बैठा था क्योंकि उसका इंग्लिश का एक्साम बहुत खराब हुआ था वह दुखी था कि उसका बहुत कम माक्स मिले तब ही रोहन की दादी उसके कमरे में आती है और रोहन को एक सुंदर सी पेंसिल किफ्ट में देती है रोहन बेटा ये पेंसिल भी एक्दम तुम्हारी तरह है ये पेंसिल तुमको बहुत कुछ सिखाएगी देखो जब ये पेंसिल को छीला जाता है तो इसे भी एसा ही दर्द होता है जैसे अभी तुम्हें हो रहा है पेंसिल छिलने के बाद पहले से सार्प और अच्छी हो जाती है और उससे अच्छी लिखाई होती है अब तुम भी आगे से बहुत मेहनत करोगे तो तुम भी पहले से ज़्यादा होश्यार और अच्छे बनोगे